So hi everyone, good morning to all of you. कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी? दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे आपके इकोनॉमिक्स ऑनर्स सेमेस्टर 4 के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं econometrics सब्जेक्ट के बारे में, क्योंकि econometrics एक ऐसा सब्जेक्ट है जो थोड़ा बहुत ट्रिकी है, थोड़ा सा क्वांटिटेटिव नेचर का है और इसमें थ्योरी के नाम पे सिर्फ डेरिवेशन पूछी जाती है। और आप इस सब्जेक्ट को लेकर थोड़ा बहुत चिंतित भी रहते हो, परेशान भी रहते हो, क्योंकि हो सकता है कि आप लोगों ने तैयारी अच्छी नहीं करी है। तो टेंशन नहीं लेनी है, बिल्कुल भी नहीं लेनी है। Samikon classes is here, आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए हम लोग फिर से आ गए हैं और मैं कुछ लेक्चर्स आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूं, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे लेक्चर नंबर 1 की। और लेक्चर नंबर 1 में हम लोग क्या-क्या बातें करने वाले हैं वो मैं आपको एक बार शॉर्ट में समझा देता हूं कि लेक्चर नंबर 1 में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, देखो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो बात करेंगे बेटा, सबसे इनिशियल लेवल पे, that is linear, linear regression model, linear regression model, linear regression model. ठीक है, देखो दोस्तों आपको ये बात पता होनी चाहिए कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मिनिमम दो क्वेश्चन, ठीक है, दो क्वेश्चन linear regression model से कनेक्ट होंगे, तो इसीलिए मैंने linear regression model पे बहुत सारे लेक्चर्स प्रोवाइड करें। गिवन दैट आगे के लेक्चर्स में, आगे के टॉपिक्स में उतनी इंपॉर्टेंस नहीं है, बट ये जो linear regression model टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट इस वजह से भी कि जितना भी पूरे सब्जेक्ट में आप पढ़ोगे, आगे के जितने भी टॉपिक आप पढ़ोगे, उन सब जगह यही चैप्टर के में जो टर्म सीखने वाले हो उनका इस्तेमाल होगा। ठीक है, तो एक तो हम लोग यहाँ पे linear regression model में हम लोग अपनी linear regression इक्वेशंस के बारे, अ, इक्वेशंस के बारे में बात करेंगे, linear regression इक्वेशन, ठीक है, linear regression इक्वेशन जिसमें हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं। मैं भी आपको बता रहा हूं कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, पढ़ेंगे तो अभी, ठीक है, मैं टॉपिक्स आपको बता रहा हूं। हम लोग यहाँ पे पीआरएफ के बारे में बात करेंगे, पीआरएफ और साथ साथ यहाँ पे एसआरएफ। ठीक है, तो क्या क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं। एक तो हम यहाँ पे सबसे पहले टॉपिक कवर करेंगे linear regression model, मॉडल जिसमें पीआरएफ और एसआरएफ होगा। ध्यान रखना हम यहाँ पे इनकी इक्वेशंस की भी बात करेंगे और साथ साथ इनके डायग्राम की भी बात करेंगे। हम लोग यहाँ पे दोनों ही बातें करेंगे, इनके इक्वेशंस की भी बात करेंगे दोस्तों, साथ साथ इनके डायग्राम की भी बात करेंगे। देखो आपको पता है कि स्लोप कोएफिशिएंट होता है, इंटरसेप्ट फॉर्म होता है, तो आपको इन, इन दोनों चीजों की इंटरप्रिटेशन पता होनी चाहिए कि स्लोप कोएफिशिएंट क्या होता है, इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होता है। ठीक है, जब आप आगे चल के multiple regression model पढ़ोगे तो भी ये सब चीजें आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। उसके बाद में साथ ही मैं एक नेचर से देखो, जैसे आपने linear regression model पढ़ लिया, अब यहाँ पे बात आ जाएगी कि जो linear regression model है वो, वो विद एरर है या विदाउट एरर है। देखो समझना, मैं बात कर रहा हूं एक econometrics के इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में, that is stochastic and non stochastic. ठीक है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि पेपर में यही क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया जाएगा। मतलब जो टर्म होगा वो लिखा हुआ होगा स्टोकास्टिक एंड नॉन स्टोकास्टिक। तो we will discuss about stochastic and non stochastic. ठीक है, स्टोकास्टिक एंड नॉन स्टोकास्टिक। तो ये एक टर्म है जिसके बारे में हम लोग यहाँ पे आज बात करेंगे। तो जल्दी से कॉपी पेन निकाल लीजिए, ठीक, बढ़िया बढ़िया से नोट्स बनाइएगा। जितनी बातें मैं आपको सिखाऊंगा, जो पूरा लेक्चर रहेगा वो 50-55 मिनट का रहेगा, तो पूरे लेक्चर को आप यहाँ पे ध्यान से नोट करिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर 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 कीजिए। ठीक है, चलिए। यस पीपल, कैसे हैं आप लोग? होप सो फ्रेंड्स आप लोग बहुत अच्छे रहे होंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं फ्रेंड्स। नाउ फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, दैट इज गाइस जो बेस्ड है हमारी econometrics की फर्स्ट क्लास, क्लास नंबर 1। गाइस आज हम econometrics के अंदर जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं guys, this is the topic जिसका नाम है guys linear regression. Guys econometrics क्या होती है? जस्ट econometrics के बेस पर मैंने एक वीडियो और बनाई है कि econometrics का कंसेप्ट समझाया है कि व्हाट इज econometrics. लेकिन econometrics का अगर एक मैं वन सेंटेंस एक्सप्लेनेशन दूं तो मैं बस इतना कह सकता हूं, it is the combination of, it is the combination of economics and statistics and statistics. तो गाइस फिलहाल मेरे हिसाब से अभी आप इतने समझो कि econometrics इकोनॉमिक्स और और स्टैटिस्टिक्स का मेरे बच्चा कॉम्बिनेशन होता है। चलो, क्योंकि गाइस इसके बेस पर मैंने बहुत अच्छी वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, गाइस होप सो आप लोगों ने वो वीडियो देखी होगी, काफी बढ़िया वीडियो इसके ऊपर गाइस। एक हम टू द पॉइंट स्टार्ट करते हैं अपना कंसेप्ट। गाइस econometrics में जो सबसे पहले एक्सप्लेनेशन आती है, जो सबसे पहला टॉपिक आता है गाइस, उसका नाम है linear regression. हम जो बुक फॉलो कर रहे हैं गाइस, हम बुक पढ़ रहे हैं दामोदर गुजराती, ठीक है। उसमें गाइस जो सबसे पहला कंसेप्ट समझाया जाता है या econometrics की जो फर्स्ट मोस्ट कह सकते हो बेस है गाइस, वो है हमारा linear regression. अगर मैं आपकी एक नॉलेज के लिए एक बात बता देता हूँ तो हमारी econometrics में जो सबसे पहले लीनियर इक्वेशन लिखी गई थी गाइस वो कंजम्पशन फंक्शन थी। जब आप लोगों से कंजम्पशन फंक्शन, और बता दो किसने लिखी थी ये equation guys, Keynes. Keynes was the first economist जिन्होंने econometrics में सबसे पहले इक्वेशन लिखी थी consumption function, that is C is equals to C bar plus का small C Y, C bar तो C is equals to C bar plus का बी वाई, एक, एक ही बात है वो।
तो बेसिकली linear regression क्या रिप्रेजेंट करता है बेटा? ये रिप्रेजेंट करता है बेसिकली रिलेशनशिप बिटवीन डिपेंडेंट या एक dependent, basically one dependent variable, ठीक है, one variable which is called dependent variable, ठीक है, and, and one or more independent variables, समझ रहे हो? एक या एक से ज्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स का एक डिपेंडेंट वेरिएबल का जो रिलेशनशिप होता है वो रिप्रेजेंट करता है बेटा linear regression. और हमारी economics में सबसे पहली जो linear regression लाइन लिखी गई थी गाइस वो कंजम्पशन फंक्शन लिखी गई थी। आप देख लो चाहे guys, C is the dependent variable, Y is the independent variable and these are the only two variables. Basically आप यहाँ पर ड्रॉ करते हो Y और C यहाँ पे लेके चलते थे, ये C आपका डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया एंड Y आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, ठीक है गाइस। इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट का मतलब होता है कि अगर Y बढ़ता है तो C बढ़ेगा, ठीक है, लेकिन अगर C बढ़ता है तो it, it is not necessary that के Y बढ़े, बिकॉज C बढ़ने का इम्पैक्ट आप और भी जगह भेज सकते हो। मतलब आप कहते हो सर C बढ़ रहा है तो C बढ़ने पर आप ये कह सकते हो कि C बार बढ़ा है या B या B बढ़ा है, ठीक है, समझ रहे हो। तो यानी C बढ़ने से Y बढ़े ना बढ़े इट्स नॉट कंपलसरी, बट अगर Y बढ़ता है तो C जरूर बढ़ेगा। So that's why C is the dependent variable in this equation, in this equation and Y is the independent variable. Got it guys? ये तुम्हारी जस्ट एक हिस्ट्री, हिस्ट्री वाली बात हो गई, लेकिन अगर मैं इधर जस्ट बात करूँ अपने regression इक्वेशन की, तो जस्ट गाइस वो regression इक्वेशन कुछ इस टाइप से होती है, मैं आपको बता देता हूँ। Y is equals to beta one plus का बीटा टू एक्स, एक जस्ट समझने के लिए, बस एक बात समझना है ऐसी, y is equals to beta one plus का बीटा टू एक्स, जस्ट मैंने लिख दिया, अभी कुछ इसके बारे में डिटेल डिस्कशन नहीं कर रहा मैं, सिंपली गाइस मैंने इसको लिख दिया इतना। Here y is the dependent variable, y is the depend, dependent variable and x is the independent variable. Got it? मतलब y is the dependent variable and x is the independent variable. इतनी बात समझ में आई बेटा मेरी आप लोगों को? And what about beta 1 and beta 2? Guys, beta 1 and beta 2 are known as some parameters. अभी बहुत कुछ डिस्कशन करेंगे गाइस इनके, इन सब के बारे में। Where beta 1 is the, uh, uh, basically intercept form, where beta 2 is the slope coefficients.
Beta 2 is the slope coefficients. Got it? मेरी यहाँ तक की बात आपको बड़ा समझ में आती है अच्छे से, बढ़िया से, बिंदास से। चलिए जी जरा ध्यान से समझना। अब गाइस एक छोटी सी स्टेटमेंट समझना है ना कि, अ, जैसे कि हमारी linear regression फंक्शंस क्या क्या चीजें होती हैं। सबसे पहली statement, it is, it is the study of, it is the study of relationship, relationship between, between one, one variable called dependent variable, dependent variable and one or more other, one or more other variable called independent variable, independent variable. ठीक है। अच्छा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हमारे बच्चा एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, एक्सप्लेनेटरी, ठीक है, इंडिपेंडेंट को एक्सप्लेनेटरी के नाम से भी जानते हैं। नाउ अब एक क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है आपके लिए सामने जानने के लिए गाइस कि, कि what are the objective of regression function, कि भाई ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं कि हम regression फंक्शन को, अ, बेसिकली निकालना चाहते हैं, regression फंक्शन के थ्रू हम चीजों को सॉल्व करना चाहते हैं। Guys the objectives are basically, uh, objective guys to estimate, to estimate the mean value, to estimate the mean value of dependent value of dependent, dependent variable, dependent variable given, given the values, given the values, given the values of explanatory, of explanatory variable, of explanatory variable, first information. Second है हमारे सामने बेटा इधर जरा ध्यान से समझना, that is to forecast, to forecast the mean value, the mean value of dependent, of dependent variable, dependent variable given, given the values, given the values of explanatory, of explanatory variable beyond, variable beyond the sample range, beyond the sample range, beyond the sample range. Guys ये बात रखना, ए-, एक एक बात को नोट करना है आपको, एक एक इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आई बेटा? अ, थर्ड ऑब्जेक्टिव है to test the hypothesis about, to test the hypothesis about, to test the hypothesis about the nature, about the nature, about the nature of dependence, dependence यानी T distribution, T distribution, chi square distribution and F distribution. ये कुछ डिस्ट्रीब्यूशन है जिनका हम हाइपोथेसिस वगैरह, अ, टेस्ट करते हैं। अब देखो गाइस एक बात समझना है यहाँ पे, जैसे हमने बोला कि हमारे पास में regression फंक्शन होता है, तो गाइस हमारे अकॉर्डिंगली regression फंक्शन दो टाइप का हो सकता है। गाइस एक तो हो सकता है हमारा, मतलब बेसिकली मैं कह सकता हूँ there are two types of regression functions, two types of regression functions. कौन कौन सा हमारा बच्चा, दो टाइप के regression फंक्शंस हो सकते हैं, कौन कौन से? एक हो सकता है बच्चा that is population, population regression function, जिसे हम लोग पी आर एफ के नाम से जानते हैं, और एक होता है बेटा सैंपल regression फंक्शन, जिसे बेटा हम लोग एस आर एफ के नाम से जानते हैं, ठीक है। मतलब एक होता है पी आर एफ और एक होता है मेरा बच्चा एस आर एफ। इतनी बात समझ में आती है आपको? देखो एंड ऑफ द डे हमें कंसेप्ट तो वही डिस्कस, डिस्कस करना है एक लाइन का। अब देखो बेटा ऐसा होता है कि हमारी इकोनॉमी के अंदर जस्ट एग्जांपल आप मैं ऐसे मान के चलो कि देर, जैसे मैं, मैं बात करता हूँ तो मैं बेटा सबसे पहले बात करता हूँ पी आर एफ की। सबसे पहले डिस-, डिस्कशन हम लोग करते हैं बेटा पी आर एफ। देखो बेटा होता है क्या है कि हम लोग ये कहते हैं कि, अ, हमारी इकोनॉमी के अंदर एक रिलेशनशिप है बिटवीन, अ, इनकम and consumption, ठीक है, जस्ट आप ऐसा मान लो, और just example C is equals to C bar plus का स्मॉल सी वाई, ठीक है, जस्ट जस्ट ये चीज़ समझने का अगर ध्यान से, तो हुआ क्या अब यहाँ पे एक एक करके वन बाय वन चीज़ों को समझना मेरे बच्चा, वन बाय वन। सबसे ज़रूरी, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये होगी कि हम जो स्टार्टिंग करते हैं, मतलब बेसिकली अगर मैं यहाँ पे रिलेशनशिप पीआरएफ का बताता हूँ तो बेसिकली गाइस हम यहाँ पे एक्सपेक्टेड, समझ रहे हो, expected value of consumption with respect to given value of y, that is is equals to c bar plus का by. Now this is the same statement that this is the expected expectations. You know हमारी econometrics में गाइस एक्सपेक्टेशन का बहुत बहुत बड़ा रोल है, तो गाइस दिस इज बेसिकली एक्सपेक्टेशंस। अब लॉजिकल एक बात समझना यहाँ पर, मैं ये कहता हूँ कि मान लो मेरे पास एक ग्राफ है, मान लो एक ग्राफ है मेरे पास, समझना ध्यान से, तो this is basically, uh, our consumption and this is basically our income, ठीक है। मैं चलो इनकम पूरा लिख देता हूँ, कहीं आप कंफ्यूज हो जाओ एक्स एक्सिस को लेकर या वाई एक्सिस को लेकर, इनकम एंड कंजम्पशन, ठीक है। एंड, uh, एक बार बताओ बेटा, if y is equals to 0 then our expected consumption given that y that is equals to 0, no doubt, that is equals to 0, no doubt, वो हो गई c बार। इसका मतलब क्या है कि अगर हमारी इनकम 0 भी है देन हमें कुछ ना कुछ तो कंजम्पशन मिलेगा ही मिलेगा। So guys this is known as, uh, C bar, और इसको हम जस्ट कुछ लोग एक बात और बोलते हैं, this is also the intercept form, ठीक है जी। इसे मेरे बच्चा क्या हम बोलते हैं, इंटरसेप्ट फॉर्म। सिमिलरली उसके accordingly if y increases then the expected value of consumption given that y value will also be increase, समझ रहे हो। इसका मतलब क्या है, as y increases then c will also increase, expected value of c will also increase. Got it? यहाँ तक मेरी बात आपको बेटा समझ में आई? यानी all values of y, that is, uh, यहाँ पे आप मान के चलो this point is y equals to 0, यहाँ पे हो गया जी expectation consumption of c given that y1, यहाँ पे हो गया जी expected, expected value of consumption c basically given that y2 and so on, समझ रहे हो guys? This is basically PRF। अगर हम एक, एक रिलेशनशिप की बात करें यहाँ पर तो हम ये कह सकते हैं, अ, P, PRF के लिए it is, it is a locus, it is a It is a locus of combination, locus of combination, it is a locus of combination. अच्छा सॉरी, कॉम्बिनेशन मत बोलो, या तो कह सकते हो it is a locus of conditional, locus of conditional, repeat कर रहा हूं मैं, locus of conditional means of, conditional means of dependent, dependent variable, dependent variable for the fixed value, for the fixed values, for the fixed values of explanatory variables, of explanatory variables, of explanatory variables. ठीक है गाइस, तो, तो बड़ा ध्यान रखना, this is the definition of PRF. PRF क्या होता है, देखो कंडीशनल वर्ड आया है यहाँ पे, अब इसका कंडीशनल मीन्स का मीनिंग समझना, ये जो आप हमेशा, अ, जो वैल्यू निकालते हो ना बेटा, वो कंडीशनल ही होती है। देखो आप खुद देखो, एक्सपेक्टेशन निकाला आपने सी गिवन दैट वाई, मतलब कंजम्पशन की वैल्यू गिवन दैट वाई अगर 1 हो गया, कंजम्पशन की वैल्यू गिवन दैट वाई अगर 2 हो गया, ऐसी हर बार कंजम्पशन की वैल्यू गिवन दैट वाई कुछ है, हर बार कंजम्पशन की वैल्यू गिवन दैट वाई कुछ है, समझ रहे हो गाइस। ये आपके एक, अ, कंडीशनल वैल्यू आएगी यहाँ पर, ठीक है बेटा, this is always a conditional value. एक तो बेटा ये ध्यान रखना ध्यान से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंटली। अब मैं यहाँ पे छोटा सा एक रिमार्क लिखूंगा गाइस, वो भी ध्यान रखना गाइस। देखिए यहाँ पर मैंने क्या बोला, linear regression function, linear regression वाला कंसेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, काफी लेंथी और काफी टिपिकल भी है, तो इसकी एक एक बात को नोट करना है। इसलिए गाइस मैं सिंगल इन्फॉर्मेशन में गाइस मिस नहीं करवाना चाहूंगा, तो गाइस मैं एक एक बात आपको बताऊंगा इधर, दैट इज गाइस लिखते रहना रिमार्क। अब रिमार्क क्या कहता है, देखो समझना, locus of conditional means, uh, remark number 1 लिखूंगा मैं बेसिकली यहाँ पे, that is locus of conditional means, locus of conditional means, means of line called, locus of conditional means of line called PRF, यानी ये, ये आप देखो ना, इट्स अ कंडीशनल मीन, तो guys this is the PRF और एक्सपेक्टेड है, कंडीशनल है, समझ रहे हो मेरी बात को।
ये हो गया PRF, and also it is a linear line, linear line जिसको आप ये कह सकते हो that is the expected consumption of C given that Y is equals to C bar plus का स्मॉल बी वाई। गाइस मैं एक काम करना चाहूँगा, अगर आपको, अ, कंफर्ट आप समझ में आ गया हो तो मैं कहता हूँ अब यहाँ पे वेरिएबल बदलना चाहूँगा। मैंने जानबूझ के रिलेशनशिप ले लिया था कंजम्पशन फंक्शन का समझाने का पॉइंट से। कहते मैं यहाँ पे वेरिएबल्स बदलना चाहूँगा तो मैं आपको बता सकता हूँ कि वेरिएबल क्या बदल रहा हूँ। Income is X axis variable, consumption is Y axis variable. ध्यान रखना गाइस, जो वाई एक्सिस होता है वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है और जो एक्स एक्सिस होता है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। Here the parameters are, this is beta 1, this is beta 2। What it, अब मैं इस लाइन, इस इक्वेशन को एक बार फिर से लिख देता हूँ, इसको थोड़ा सा, अ, सही करके, that is expectation of y given that xi is equals to beta 1 plus का beta 2 xi। Got it? Okay बेटा, मतलब this is expected conditional value, uh, is equals to beta 1 plus beta 2 xi. So guys, this is the PRF line where, uh, uh, जो beta 1 है, beta 1 basically guys आपको इंटरसेप्ट बताता है। Beta 1, uh, beta 1 is the basically intercept form, intercept basically, ठीक है, and, uh, beta 2 is a slope coefficient, beta 2 is the slope coefficient. Got it? Now guys, this is the first remark जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किया है। And, uh, the second remark is, second remark है बेटा, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि we know that beta 1, देखो मैं फिर से बता रहा हूँ इस चीज को, beta 1 is called intercept form, beta 1 is called, मतलब यहाँ पर थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन हो जा-, हो जाएगी, is called intercept coefficient, intercept coefficient, ठीक है जी। If xi is equals to 0, basically if xi is equals to 0, then, then the average value, then the average value of y is beta 2, uh, sorry beta 1.
समझ लो, मतलब ये था हमारा expectation of this X I is equals to beta one plus का बीटा टू एक्स आई। अब अगर मैंने एक्स आई को लिख दिया जीरो, तो your expected value, value that is average value is, is equals to beta one. Got it friends? मेरी यहाँ तक की बात आपको समझ में आती है अच्छे से, बढ़िया से, क्लियर फ्रेंड्स? नाउ अच्छा एक चीज और बोलते हैं कुछ इकोनॉमिक्स, बस इसका बट गाइस आप इसका डिटेल मीनिंग आपको बाद में पता चलेगा कि जो बीटा वन होता है ना, it has no eco meaning, no eco meaning. लेकिन गाइस ये स्टेटमेंट आपको बाद में समझ में आएगी जब हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, आपको पता चलेगा हाँ यार बीटा वन का तो कोई इको मीनिंग है ही नहीं, ठीक है। थर्ड रिमार्क है बेटा हमारे सामने यहाँ पर, that is beta two is called slope coefficient, slope coefficient, beta two is called slope coefficient, that is y, uh, conditional to x is equals to beta 1 plus beta 2 xi. Got it? और अगर इसको थोड़ा बहुत मैं और सिंप्लीफाई कर लूँ, मतलब सिंप्लीफाई नहीं मतलब डेरिवेटिव करता हूँ एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ इसकी, ठीक है, तो with respect to x आई, तो गाइस यहाँ पर जाएगा ओनली बीटा टू। क्लियर गाइस? यानी कहने का मतलब ये हो जाएगा कि अगर मान लो if X I is increased by, is increased by one unit, is increased by one unit, then, then the average value, then the average value is increased by, is increased by beta 2 unit. चाहो तो बेटा इसको मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, मतलब ये, ये हो गया जी is equals to beta 2 d x I. अब ये बेसिकली अगर एक यूनिट होगा तो बीटा ये, तो ये वाली वैल्यू बेटा कितनी यूनिट होगी, ये होगी बेटा आपकी बीटा टू यूनिट, ठीक है। यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आती है बेटा अच्छे से, क्लियरली, बढ़िया से। चलो जी आगे बात करते हैं। देखो बेटा यहाँ तक तो एक कंसेप्ट बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है, हमारा दिमाग वगैरह भी रहता है। अब एक एक करके बेटा हम बात करते हैं, तो बेटा ध्यान रखना हमारा, अ, जो बेसिकली पीआरएफ होता है वो बेटा बेसिकली दो टाइप की होते हैं। मतलब पीआरएफ में कोई भी regression इक्वेशन, जैसे हमने पीआरएफ एसआरएफ बोल दिया बेटा, वो भी फर्दर डिवाइडेड है, मतलब पीआरएफ एंड एसआरएफ वो भी ए, अ, क्या सकते हो टेक्निकल दो पार्ट में डिवाइड हो जाएँगे, दैट इज स्टोकास्टिक एंड दूसरा इज नॉन स्टोकास्टिक, ठीक है। तो जस्ट मैं समझना, मैं रिपीट कर रहा हूँ, the PRF and SRF are also divided into two sub part, one is stochastic and other is non stochastic. तो बेटा मैं आपको बता देता हूँ, हेडिंग लिखना बेटा यहाँ पर, stochastic, stochastic specification of PRF, Specification of PRF, stochastic specification of PRF, ठीक है friends, stochastic specification of PRF। तो ऐसा समझना बेटा, देखो क्लियर सी बात ये है, हमें कहते हैं let suppose, let suppose we have a equation y I is equals to, देखो स्टोकास्टिक का मतलब क्या होता है, स्टोकास्टिक का मतलब होता है विद एरर्स। अगर लॉजिकल बात भी है, मान लो, मान लो आपने कुछ चीज एस्टिमेट करी है, कुछ चीज आप एस्टिमेट कर रहे हो, अगर आप सेल्फ एस्टिमेट कर रहे हो, खुद ही निकाल रहे हो, यानी प्राइमरी इंफॉर्मेशन है, प्राइमरी डेटा है, तो गाइस वहाँ पे बिल्कुल एरर जीरो होगा, एरर होगा ही नहीं। लेकिन गाइस अगर आप कहीं ना कहीं से सेकेंडरी इंफॉर्मेशन उठा रहे हो या एक या, या, या फिर एक गाइस आप गैस कर रहे हो, गैसिंग पावर यूज कर रहे हो, गैस कर रहे हो कि ये ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता, तो ध्यान रखना हर उस जगह पे एरर आएगा जहाँ पे परफेक्ट चीजें नहीं है, यानी हल्का सा अगर, अगर इम्परफेक्शंस हैं तो गाइस वहां पर आपको एरर्स मिल जाएगा। तो गाइस उन्हीं चीजों को हम स्टोकास्टिक चीजें बोलते हैं। यानी मैं कह सकता हूँ y is equals to expectation of y given that xi plus mu i, where mu i is the random error, that is, uh, random component, या फिर इसे आप कह सकते हो error term, error term. Got it friends? अब देखो एक बात सोचो, मैं बस आपको ये बोल रहा हूँ, अभी थोड़ी देर पहले मैंने इस लाइन को क्या बोला था, इसे बोला था हमने बीटा वन प्लस का इधर क्या बोला था हमने बेटा, इसको हमने, हमने इसको बोला था this is basically beta one plus का beta two X I, beta one plus का beta two X I, and this is basically mu I. समझ रहे हो मेरी बात को आप लोग? इधर इधर ये तो अब क्या हो गया, ये जो लाइन आ गई ये आपकी स्टोकास्टिक पीआरएफ है। What it, this is basically, basically stochastic PRF. Clear guys यहाँ तक? अब देखो यहाँ पर भी कुछ रिमार्क्स हैं, जरा रिमार्क्स समझना। देखो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एक एक बात को लेकर ना इंपॉर्टेंट है गाइस। रिमार्क है जी, अ, अ, first remark, we have, we have yi is equals to expectation of y given that xi plus mu i, ठीक है। अब क्या है जी, यहाँ पे एक्सपेक्टेशन लो, टेकिंग एक्सपेक्टेशंस, टेकिंग expectations both sides, taking expectation on both side, तो क्या मिलेगा जी आपको, expectation of y given that xi is equals to expectation of expectation of y given that xi plus expectation of y given that xi. Got it? अब जस्ट अगर एक बात अगर आप ध्यान दो तो दिस इज बेसिकली व्हाट, ये बन जाएगा आपका expectation of y given that xi is equals to expectation of y given that xi plus expectation of mu given that xi. अगर आप ध्यान दें तो देखो एक्चुअली पता है क्या होता है, एक्सपेक्टेशन का एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन ही होता है, यानी ये चीज ध्यान रखना, एक्सपेक्टेशन का एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन ही होता है, ठीक है, क्योंकि देखो कांस्टेंट वैल्यू बन जाता है एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालने पर। तो देखो यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचा क्या जी इधर आपको, यहाँ बचा जी आपको expectation of mu y given that x I, या फिर expectation of mu y only भी लिख सकते हो आप, तो गाइस वो जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये हो, ये हो जाता है, यहाँ से ये बेटा ये कंक्लूड होता है कि the mean of the error term in the PRF is zero, that is we conclude that that mean of error term is zero, ठीक है, इज जीरो। थोड़ा अच्छा से लिख लेते हैं, काफी बड़ा साइज हो गया ये, ठीक है जी, या अब ठीक है। चलो जी आगे बात करते हैं। अब देखो, अ, बेसिकली एक एक करके बड़ा बात समझना। यहाँ से हमने यहाँ पे बात की है अभी, अ, बेसिकली पीआरएफ की, है ना, हमने बात करी है पीआरएफ स्टोकास्टिक वाली टर्म्स पे, पीआरएफ हो गया। हमने अभी तक बेटा पीआरएफ कंप्लीट कर दिया यहाँ पर, ये पूरा का पूरा जो एक्सप्लेनेशन थी ये पीआरएफ था, हमने बेटा यहाँ पे पीआरएफ एक्सप्लेन कर दिया, यानी ये वाला पार्ट हो गया, दिस वन कंप्लीट है बेटा ये दिस एक्सप्लेनेशन। अब सेकंड वाला कौन सा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, एसआरएफ। अब एसआरएफ क्या होता है, देखो बेटा ऐसा होता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स, अ, जो इकोनॉमिक्स होते हैं या econometrics, econometrics वाले लोग होते हैं वो हमेशा कंप्लीट पॉपुलेशन को स्टडी नहीं कर पाते हैं, समझ रहे हो। या छोटे से एग्जांपल भी समझ सकते हो आप, आपने सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन तो पढ़ा स्टेटिस्टिक्स के अंदर, तो वहां पर भी तो बेटा यही होता है कि we can't, we can't, uh, measure the any population concept. हम पॉपुलेशन को पूरा का पूरा, अ, वहाँ पे यूज नहीं कर सकते। तो गाइस हम पॉप-, अगर हमें कोई भी, कोई भी चीज़ आइडेंटिफाई करनी होती, कोई भी चीज़ जाननी होती, तो गाइस हम पॉपुलेशन का एक सिम-, छोटा सा सैंपल लेते हैं और सैंपल पे सॉल्व करते हैं, एंड देन आफ्टर दैट हमारा जो भी कंक्लूजन आता है उसको हम पॉपुलेशन पर फिट कर देते हैं। जैसे एग्जांपल हमारा, आ, किसी पर्सन की तबीयत वगैरह ख़राब है तो, अ, पूरी बॉडी में से छो-, थोड़ा सा ब्लड लिया जाता है, थोड़ा सा blood, blood sample, I repeat blood sample, and guys वो थोड़े से ब्लड सैंपल से पूरी बॉडी के बारे में पता लग जाता है। गॉट इट, क्लियर? मेरी इतनी बात समझ में आई आप लोगों को? तो ये चीज़ इसी, इसी गाइस हम लोग सैंपल वगैरह बोलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंस है सैंपल्स की। तो सबसे पहले मैं हेडिंग लिखूंगा बेटा यहाँ पे simple regression functions, simple regression functions, ठीक है बेटा, simple regression फंक्शंस एक एक करके बात करेंगे। देखो let's suppose friends, suppose we have, suppose we have only one value, only one value of y corresponding to x, corresponding, corresponding to x i, ठीक है, यानी, यानी कहीं ना कहीं गाइस मैं ये कह रहा हूँ आपसे, शायद आप समझ जाओ यहाँ से, दिस इज माय ग्राफ, बिल्कुल पीआरएफ की तरह है, पर यहाँ पे कंसेप्ट थोड़ा बदल जाएंगे। मान लो दिस इज इक्वेशन। अब देखो पहली बात तो लिखने का तरीका क्या हो जाता है, अ, जो एस आर एफ वगैरह होता है, देखो एस आर एफ को लिखने का तरीका हो जाता है, या तो आप स्मॉल करके लिखो, ठीक है, या फिर आप हेड लगा दो, क्योंकि देखो जो सैंपल होते हैं ना वो एस्टिमेटेड होते हैं, समझ रहे हो, सैंपल्स होते हैं मेरा बच्चा वो एस्टिमेटेड होते हैं। तो आपने वाई हेड लगा दिया is equals to beta one hat plus beta two hat into X I hat. अब देखो ये तो Y hat is equals to, अब बीटा वन हैट को आप बी वन बोल दो, बीटा टू हैट को आप बी टू बोल दो, this is X I hat, got it? कुछ इस टाइप से बात कर रहा हूँ मैं। सिमिलरली अगर मैं इसको ड्रॉ करता हूँ यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ से डायग्राम बनेगा इधर से, क्यों रीजन से इस बात के, क्योंकि if X I, if X I hat is zero then Y I hat is equals to B one, यानी again this is B one, so this is guys intercept form, got it, this is guys intercept form.
Intercept form. Clear guys? Now अब एक एक करके बेटा बात समझना। यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि जो ये लाइन है this is the S R F, and, uh, S R F कहने का मतलब हो जाता है this is the linear line. अभी गाइस आपको रीजन भी पता चलेंगे बिकॉज जो वेरिएबल्स है हमारे गाइस वो लीनियर है, जो वेरिएबल्स उनकी पावर के ऊपर बच्चा वो बेटा लीनियर्स, मतलब लीनियर, अ, अ, बेटा पावर है वन, इसलिए गाइस जो लाइन है वो लीनियर है। एक तो बात ये है इन्फॉर्मेशन। दूसरा गाइस आपने यहाँ पे बीटा वन हैट को बी वन लिया है, बीटा टू हैट को बी टू लिया है, ठीक है जी। ये चीज समझना ध्यान से, मतलब आपने बीटा वन हैट को बी वन लिया, बी वन लिया और बेटा आपने बीटा टू हैट को बी टू लिया है। सिमिलरली, सिमिलरली ये जो वाई हाई हैट है ये बेसिकली एस्टिमेटेड है, दैट इज दिस सेम, ठीक है। अब आप कह सकते हो Y high, Y I hat is the, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, it is the estimator of, estimator of E expectation of Y given that X I, expectation of Y given that X I, got it? यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आती है। सिमिलरली जो, जो बी वन है यहाँ पर, जो बी वन है this is the estimator of beta hat one, और जो बी टू है estimator of beta hat two. Clear? यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आती है आपको? तो guys this is the concept of S R F. अब इसी चीज को अगर मैं वही स्टोकास्टिक और नॉन स्टोकास्टिक के वे में ले आता हूँ तो हेडिंग समझना गाइस, दैट देयर इज अ, इसी चीज का गाइस स्टोकास्टिक कैसे मीनिंग आएगा, stochastic, stochastic specification, stochastic specification of S R F, stochastic specification of S R F. तो वो कैसे आएगा जरा उसको समझो ध्यान से बेटा। देखो होता क्या है, वाई आई समझना गाइस, वाई, वाई जो है ये वाला वाला जो, जो वाई है, y is equals to Y hat plus का ई आई। एक एक करके बता रहा हूँ बेटा, दिस इज एरर टर्म, यानी ई आई, यहाँ पे शायद मैंने बड़े यहाँ बताता हूँ, E I is estimator of mu I, got it? E I is the estimator of mu I. Clear बेटा, मेरी बात आपको समझ में आई?
ओके, नाउ अब ऐसा समझना गाइज, इसको अगर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लो तो बन जाएगा बी वन प्लस का B two X I plus का ई आई। मैंने हैट हटा, हटा दिया क्योंकि मैंने सबको स्मॉल में लिया हूँ, मतलब ये, ये बेसिकली चाहो तो लगा दो, चाहो तो हटा दो, क्योंकि गाइज आप एस आर एफ की बात ही कर रहे हो, ऐसा नहीं होगा कि कंफ्यूजन होगी कि भाई अभी एस आर एफ है या बी पी आर एफ है, एक ही चीज़ की बात चलेगी, ठीक है। तो अब चाहो तो लिख भी सकते हो, चाहो तो नहीं भी लिख सकते हो, बट ये चीज़ ध्यान रखना, जहाँ पे पूछा वहाँ जरूर बता देना। जैसे मैं यहाँ पे देखो लिख रहा हूँ, देखो मैं यहाँ पे एक चीज़ लिख रहा हूँ, that is Y I hat is the point of point on the point on the point on the sample regression on the sample regression line, sample regression line while, while yi is the yi is the actual value. पता है एक्चुअल वैल्यू का मतलब क्या हो जाता है? अगर आपको शायद आइडिया होगा एक्चुअल वैल्यू का मीनिंग हो, होता है क्या है बेसिकली। एक्चुअल वैल्यू का बेटा यहाँ पे मतलब हो जाता है ये कि हो सकता है, हो सकता है कि जैसे, जैसे, जैसे एग्जांपल मैंने ग्राफ आई थिंक, हाँ मैंने चलो यहाँ बना दूँ बेटा ग्राफ, मान लो, मान लो ये मैं, हमारे पास एक लाइन थी, ठीक है, और दिस इज, अब देखो ए-, एक एक करके बात करते हैं। हमारे पास एक इक्वेशन है ये है y is equals to B one plus का B two X I plus का ई, देखो आई भी लगा देते हैं हम यहाँ पे। अब जस्ट ऐसा समझना, ऐ-, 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 ऐसे बेटा समझना, मैंने एक लाइन बनाई इधर, that is, that is non stochastic line. Non stocha-, non stochastic का मतलब समझते हो, जिसमें कोई एरर नहीं था, यानी अगर कोई पॉइंट इधर है इसका मतलब यहाँ पर एरर जीरो है। So this is the y, this is X I. So अगर एक्स आई की वैल्यू ये है तो उससे वाई आई इधर आ चुका है, ठीक है। लेकिन अगर एक्स आई की वैल्यू ये है बट वाई आई यहाँ ना आकर यहाँ आ गया, समझना ध्यान से, अगर वाई आई यहाँ ना आकर, देखो एक ये, ये चीज होती है समझने वाली बेटा, ये चीज होती है समझने वाली। अगर आप कहते हो एक्स आई यहाँ पर है हैट और वाई हैट यहाँ पर, तो दिस इज बेसिकली वाई। समझ में आई मेरी बात आपको? यानी ये जो टर्म है वो वाई हैट है। क्या कि अगर हमने एक्स आई हैट की वैल्यू रखी और वाई हैट का आंसर आ जाता है तो या तो, या तो ये रीजन है कि यहाँ पे एरर टर्म जीरो है कि कोई एरर नहीं है। अगर कोई एरर है तो कहते वो ये आएगा gap, this is the error, so this is E one, समझ रहे हो, this is E one. Similarly, similarly हो सकता है, हो, जैसे ये वाई वन मान लो, एक्स वन मान लो, this is X two, this is Y two, this is Y one, this is Y two hat. There is a possibility कि यहाँ पे इक्विलिब्रियम आ जाए, Y two. So now this is E two, ये जो गैप है ना अलग gap guys, this is E two. मतलब sometimes E is positive, sometimes E is negative. इस वजह से अगर आप E का समेशन करते हो, एरर टर्म का समेशन करते हो, तो, तो गाइस वो जीरो हो जाएगा। इतनी बात समझ में आती है मेरी आप लोगों को अच्छे से, बढ़िया से, क्लियर? हाँ जी बेटा, मेरी यहाँ तक कि आपको बात समझ में आती है बढ़िया से? चलिए बेटा चलो अब आगे समझना इस चीज़ को। अब मैं अगर यहाँ पे आपसे estimations of P R F and S R F की बात करता हूँ, दैट इज एस्टिमेशंस, मान लो मैंने आप बनाया है एस्टिमेशंस, ठीक है, मान लो ये लाइन है ये और ये, ठीक है, एंड, uh, इधर भी एक रख लेते हैं जी इधर। Now this is P R F, this is S R F, clear, this is P R F and this is S R F. ऐसा करके गाइस चलना है यहाँ पर। और मैं एस्टिमेट, एस्टिमेशन की बात करूँ, करूँगा, because this is basically estimation, estimations, got it. So this is basically number one is yi given that xi is equals to beta 1 plus का beta 2 xi. Similarly यहाँ पर आ जाएगा बेटा आपको इधर yi hat is equals to b1 plus का b2 xi hat, got it. Same yi, देखो बेटा लिखने के तरीके बस यहाँ पे y e i is equals to expression of yi xi plus का mu i, तो यहाँ पे लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, that is yi is equals to, या आप इसको चाहो देखो ये S R F P R F है, तो this is Y I hat plus का E I, got it. And, uh, similarly Y I is equals to B one plus, uh, beta one, beta one plus का beta two X I plus mu I, Y I is equals to B one plus का B two X I plus का ई आई, गॉट इट। यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आती है बेटा? तो बेटा इसको अच्छे से समझो क्योंकि गाइस ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है और काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो गाइस हमने यहाँ पे भी फिलहाल अभी एस आर एफ और पी आर एफ का एक्सप्लेनेशन दिया है, ठीक है। अब अब गाइस इसके आगे फर्दर कंसेप्ट डिस्कस करेंगे हम लोग। होप सो गाइस आपको मेरी यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी। मैं छोटा सा आपको एक, अ, छोटा सा गाइस मैं आपको रिवीजन करा देता हूँ इसका regression फंक्शन का, ठीक है, ठीक है गाइस। तो मैं ये कह रहा हूँ आपसे, अ, बेटा बेसिकली कि हमारा जो regression फंक्शन है उसका मतलब हो जाता है कि this is the relationship between, uh, Dependent and independent variable. And हमारी इकोनॉमिक्स में, econometrics में जो सबसे पहले इक्वेशन बनी थी बाय केन्स गाइस, वो कंजम्पशन फंक्शन थी। जैसे कि आप लोग जानते हैं गाइस, यहाँ पे मान लो अगर ये इक्वेशन है तो गाइस y यहाँ पे डिपेंडेंट है, x यहाँ पे इंडिपेंडेंट है, beta beta one beta two are some parameters, ठीक है। यहाँ पे बीटा वन इंटरसेप्ट फॉर्म होती है गाइस, बीटा टू हमारा स्लोप कोएफिशिएंट होता है। गाइस मैंने यहाँ पे बताया आपको कि ऑब्जेक्टिव क्या क्या होता है हमारे, ठीक है। उसके बाद गाइस हमारे पास गाइस दो टाइप के regression फंक्शंस होते हैं, एक पीआरएफ मतलब पॉपुलेशन regression, पॉपुलेशन regression फंक्शन, और गाइस दूसरा होता है हमारा SRF that is sample regression function. अगर गाइस मैं आपसे पीआरएफ की बात करता हूँ, पॉपुलेशन regression फंक्शन की बात करता हूँ, तो गाइस उसका जस्ट मतलब इतना सा होता है कि वो रिलेशनशिप बताता है किसके बीच में, वही सेम बात, आ, मतलब एक डिपेंडेंट और एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में रिलेशनशिप बताता है, बट वो गाइस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर, मतलब पूरी पॉपुलेशन होती है, ठीक है, पूरी की पूरी एग्जैक्ट पॉपुलेशन होती है। वहीं बेटा मैंने थोड़ा सा यहाँ पे इंटर ये सब बीटा वन बीटा टू लिख दिया था, एक्चुअल पैरामीटर लिया था, या बीटा वन एक इंटरसेप्ट कोएफिशिएंट होता है जिसका कोई इको मीनिंग नहीं होता, and beta two guys it's a slope coefficient. इसका मतलब क्या है कि अगर अगर गाइस इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक यूनिट से बढ़ता है तो dependent variable guys beta two unit से बढ़ेगा, ठीक है। एंड गाइस वही मैंने आपको स्टोकास्टिक बताया था गाइस, देखो स्टोकास्टिक और नॉन स्टोकास्टिक, नॉन स्टोकास्टिक वो होता है जिसमें कोई एरर नहीं होता। I repeat, non stochastic equation are those equation which has no error terms, errors. But guys जो स्टोकास्टिक होता है गाइस उसमें एरर्स होते हैं गाइस। तो एरर वाला मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया है। हाँ, यहाँ से कंक्लूजन कंक्लूजन निकला था कि expectation of error is basically zero, ठीक है गाइस। वहीं गाइस हमने सैंपल regression फंक्शन की बात करी है तो गाइस वो भी हमने ऐसे एक्सप्लेन करा है, और इसमें भी गाइस स्टोकास्टिक आया है। हाँ, एक चीज आपको शायद समझ में आई होगी, बीटा वन का जो एस्टिमेट, जो बीटा वन जो है बेसिकली उसका जो एस्टिमेट है बेटा वो बी वन है। Beta B one B two are the estimators of beta one और बीटा टू हैट वगैरह, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको कॉन्सेप्ट भी समझा दिया P R F and S R F का, ठीक है बेटा। होप सो गाइस आपको मेरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी बेटा। अच्छे से ध्यान रख, अच्छे से चीज़ों को पढ़ना, अपना ध्यान बिल्कुल चीज़ों को अच्छे से पढ़ो। And then guys next class के अंदर हम लोग पढ़ेंगे ओ एल एस यानी ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर मेथड, ठीक है friends. Have nice day, thank you, bye, take care.